एवरीवन, सो आइए मॉडुलस का एक और प्रॉपर्टीज प्रूव करते हैं और इस पे बेस्ड क्वेश्चन करते हैं। सो, इस बार क्या प्रूव करना है, prove that if mod of fx is less than equal to k where k is greater than 0 then fx is greater than equal to minus k and less than equal to k। हमें ये चीज प्रूव करना है, ठीक है। अगेन इसके लिए आपको बेसिक चीजें जो ध्यान में रखनी होगी वो क्या है, हमें ये पता है कि square root of x square is equal to mod of x, right, and mod of x is equal to x when x is greater than 0 or equal to 0 and minus x when x is less than 0। ये चीजें हमें पता है, ओके। अब इसी पे बेस्ड इसको प्रूव करते हैं। आपको क्या दिया हुआ यहाँ पे, so here mod of fx is less than equal to k, right. अब यहाँ पे क्या करते हैं, स्क्वायर रूट का अगर प्रॉपर्टी अप्लाई करें तो क्या हो जाएगा, एफ एक्स का होल स्क्वायर का square root is less than equal to k, right. अब इसके बाद क्या करते हैं, स्क्वायरिंग बोथ साइड, ओके। इसके बाद क्या करते हैं, स्क्वायरिंग बोथ साइड। अब जैसे हम यहाँ पे स्क्वायरिंग करेंगे तो आपको क्या मिलने वाला है, so this is f x का whole square is less than equal to k square, ठीक है। अब के स्क्वायर अगर ये एल एच एस साइड चला जाए, सो एफ एक्स का whole square minus k square is less than equal to zero, ठीक है। अब इसको a square minus b square पे हम तोड़ सकते हैं, सो ये मिल जाएगा f x plus k, right, into f x minus k and less than equal to zero. यहां से अगर साइन स्कीम अब प्लॉट करें, यहाँ पे हम क्या करें, अब साइन स्कीम प्लॉट करें, सो क्या हो जाएगा यहाँ पे देखते हैं, ये हो जाएगा minus infinity to plus infinity. आपके पास क्या क्या वैल्यू आ रहा है, माइनस के एंड के वैल्यू आएगा, है ना। इसको जीरो करेंगे, इसको जीरो करेंगे, ओके। अब आप यहाँ पे ध्यान दो, अगर के से बड़ा कोई भी वैल्यू लेते हैं, के से बड़ा कोई भी वैल्यू लेते हैं, सपोज टू के, अगर टू के रखोगे एफ एक्स के जगह पे two k plus k three k and two k minus k k, overall आपको यहाँ पे पॉजिटिव मिलेगा। माइनस के और के के बीच का कोई भी एक वैल्यू क्या हो सकता है, जीरो। अगर जीरो रखोगे तो zero plus k zero minus k, so आपको क्या मिलेगा यहाँ पे, negative. Suppose minus two k रखा तो यहाँ पे आपको पॉजिटिव मिलेगा। या इसका मैंने एक ट्रिक बता रखा आपको कि एक बार सबसे ज्यादा वाला रख लो गया। अब देखो कि ये कित, के कितने बार आया, तो के एक बार आया है ना, क्योंकि इस पे पावर वन है, तो जो साइन होगा अगर ऑड टाइम्स आ रहा है ना तो साइन चेंज हो जाता है, ठीक है। और अगर इवन टाइम्स आएगा वो रूट, इवन टाइप अगर रिपीट, सो साइन चेंज नहीं होता है, सेम रह जाता है, है ना। तो अब यहाँ पे देखो कि के कितने बार आया है, एक बार आया तो प्लस था यहाँ पे तो माइनस आ गया, माइनस के कितने बार आया, एक बार आया, इसलिए यहाँ पे माइनस था तो प्लस हो गया, ठीक है। ओके, नहीं इस पे बेस्ड बनाया हुआ है वीडियो, आप वो एक बार देख लेना, मैं इस, उसका लिंक इसमें शेयर कर दूंगा, ठीक है। चलिए अब अब देखो अब किसके लिए सॉल्व करना है। सो अभी हमने सॉल्व करना है यहाँ पे less than equal to zero, that means ये वाला इंटरवल आएगा, और ये वाला इंटरवल आने का मतलब क्या है कि एफ एक्स का जो वैल्यू होगा माइनस के और के के बीच हो जाएगा, राइट।
क्लियर है? एंड यस आपको ये चीज ध्यान रखना है कि इक्वालिटी तभी होगा जब यहाँ पे इक्वल होगा, और यहाँ पे अगर इक्वल नहीं है तो यहाँ पे इक्वल हट जाएगा, ठीक है। ओवरऑल समझे कि अगर आपका लेस देन के है, इसका मतलब एफ एक्स जो होगा माइनस के और के के बीच में लाई करेगा, ठीक है, जब इक्वालिटी ना हो तब, राइट। अब इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन कर लेते हैं सिंपल। सो यहाँ पे क्या है, ये प्रॉपर्टी, सो ये प्रॉपर्टी आपको अप्लाई करना है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, three x plus five is less than equal to twenty three and greater than equal to minus twenty three, ठीक है। अब आपको क्या करना है, फाइव सब्ट्रैक्ट कर देना। So minus twenty three minus five, यहाँ पे three x plus five minus five, और यहाँ पे क्या हो जाएगा twenty three minus five. Clear है, ठीक है ना। अब यहाँ से क्या मिल रहा है आपको, थ्री एक्स, और ये कितना मिलेगा माइनस ट्वेंटी एट, यहाँ पे क्या मिलेगा एटीन। अब थ्री से डिवाइड कर दो क्योंकि एक्स लाना है तो थ्री से डिवाइड करेंगे तो minus twenty eight by three and this is six. यही हो गया आपका आंसर, ठीक है, यही हो गया एक्स का सॉल्यूशन, ठीक है। थैंक यू, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी बहुत सारे प्रॉपर्टीज के साथ। तब तक टेक केयर।